हे दोस्तों welcome back to my channel. तो दोस्तों, हम लोग गुवाहाटी से घर पहुंचकर ही देखते हैं कि हमारे घर का जो इन्वर्टर है वो ख़राब हो गया है। कुछ काम नहीं करता, ना तो वो चार्ज होता है, ना उससे लाइट चलता है, खाली उसका जो लाल बत्ती है वो जल, जला रहता है। ऐसा क्या हुआ है देखने के लिए हमने यूट्यूब में सर्च किया तो हमें मालूम पड़ा अक्सर battery में कार्बन लगने के वजह से ऐसा होता है। अब कार्बन को साफ़ कैसे किया जाता है, हमने उसी वीडियो में देखा।
तो वीडियो में दिखाया गया था कि इन्वर्टर के कार्बन को साफ़ करने के लिए चाहिए थोड़ा सा खवा सोडा, थोड़ा सा गर्म पानी और एक ब्रश जो सबके घर में हमेशा रहता है। तो मैंने देवर जी के मदद से इन्वर्टर को बाहर निकाला और इसका जो नॉट वगैरह लगा हुआ रहता है उसको खोलने के लिए बोला, क्योंकि ये दोनों काम मेरे से तो होगा नहीं। और मैंने हस्बैंड जी को बोला था वैसे कि आप मैकेनिक को बुला लीजिए, क्योंकि ये तो इलेक्ट्रॉनिक काम है और मुझे डर भी लगता है। अभी वैसे तो पानी पानी करंट में देना बहुत बड़ा रिक्सी का काम होता है, मुझे डर लग रहा था कैसे पानी इसमें डालूँ battery में, डर लग रहा है। लेकिन हस्बैंड जी ने बोला है कि ये तो आपका रोज़ का काम रहेगा, कार फिर से आपके battery में कार्बन लगेगा, फिर से मैकेनिक बुलाना तो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आजकल छोटा छोटा काम के लिए तो आते भी नहीं हैं। ये काम आपको खुद करना होगा, आपको सीखना होगा। वैसे तो मेरे हस्बैंड जी मुझे नया नया काम सीखने के, सीखने में बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बहुत ज़्यादा हौसला बढ़ाते हैं, फिर भी मुझे थोड़ा सा डर लग रहा था। तो मैंने भी हस्बैंड जी के सपोर्ट के लिए मैंने भी सोच लिया, देख, देखा जाए का ये काम मैं कर सकती हूँ या नहीं कर सकती। जो काम मैंने कभी भी नहीं किया था आज मैं वो करने जा रही हूँ। तो पहले तो हर देवर जी ने battery को बाहर निकाला, उसके बाद उसका नॉट वगैरह खोल दिया और battery battery का पानी भी बहुत ज़्यादा कम था, क्योंकि मैं तो घर में रहती नहीं हूँ और battery battery में पानी डालना मेरा ही काम होता है। तो इसी चांस में मैंने घर में एक बोतल था battery का पानी का, तो थोड़ा वो पानी मैंने battery में डाल दिया। और अभी दोस्तों मुझे मेरे घर में वो तीनों सामान था ऑलरेडी, तो मैंने पानी भी गर्म बैठा दिया है और थोड़ा सा सोडा भी ले लिया। और वीडियो में दिखाया गया था कि जहाँ पे आपका कार्बन लगा हुआ है वहाँ पे थोड़ा थोड़ा चुटकी चुटकी भर आप सोडा खर देना होगा। उसके बाद चम्मच से थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा गर्म पानी देना होगा। उसके साथ ही साथ आप आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ से बहुत ज़्यादा झाग निकल रहा है और उसी झाग में आपको ब्रश के मदद से उसको रगड़ना होगा। जब तक वो साफ नहीं होता तब तक रगड़ते रहना होगा और जहाँ तक ब्रश नहीं पहुँच पाता है वहाँ पे एक कुछ नोकीले सामान से उसको निकाल, कार्बन को निकालना होगा। तो मैंने यहाँ पे ब्रश से अभी रगड़ रही हूँ और जहाँ जहाँ मेरा ब्रश नहीं पहुँचा है वहाँ मैं मैं छुरी की मदद से कार्बन हटा रही हूँ। और जब तक आपका कार्बन पूरी तरह साफ, पूरी तरह से साफ़ नहीं होता है, आप वहाँ में थोड़ा-थोड़ा करके सोडा और थोड़ा-थोड़ा करके गर्म पानी डालते रहिएगा। जब तक आपका कार्बन रहेगा तब तक वहाँ से झाग निकलेगा और जब साफ़ हो जाएगा तब वहाँ से झाग नहीं निकलेगा। और मैं अभी देखिए ब्रश के मदद से दोनों तरफ का कार्बन साफ़ कर दिया है और battery को भी पूरी तरह से गर्म पानी से और कपड़ा से सुंदर से पूरी जगह में पूरी मत पूरा battery को मैं मैंने साफ़ कर दिया। दोस्तों अभी battery में थोड़ा सा भी पानी ना रहे आ, उस इसलिए मैंने एक सूखा कपड़ा से, कॉटन के सूखा कपड़ा से पूरा सुंदर से battery को पोंछ दिया है और थोड़ा टाइम के लिए ऐसे रख दिया है। जो भी थोड़ा सा थोड़ा बहुत पानी रहेगा वो भी सूख जाएगा। आ रही हूँ इसका कनेक्शन करने के लिए और भगवान करे कि ये ठीक हो जाए, मैकेनिक को बुलाने की ज़रूरत ना हो, मेरा काम भी हो जाएगा और लाइफ टाइम के लिए मुझे इस काम से छुटकारा मिल जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, जो इसका वार था वहाँ में भी कार्बन लगा था, मैंने यहाँ पे भी थोड़ा सा सोडा दे के गर्म पानी करके साफ़ कर लिया है। अभी दोस्तों मैं जा रही हूँ बजरंग बली, काली माँ, दुर्गा माँ और मेरे भोले शंकर का नाम लेके इसको लगाने के लिए। इसको लगा
तो दोस्तों ये देखिए मेरा जो इन्वर्टर है जो पहले चार्ज भी नहीं ले रहा था और ये अभी चार्ज लेने लगा है। और मैं अभी इसका स्विच भी ऑफ करके देखूँगी, अगर करंट चला जाएगा तब इससे लाइट जलेगा या नहीं जलेगा। तो मैंने वो भी देख लिया है दोस्तों, लाइट भी जल रहा है। तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। जिनका वीडियो देखकर, वीडियो मैंने देखा था वो लाभदायक हुआ है। आशा करती हूँ मेरा ये वीडियो भी आपके आपके लिए लाभदायक होगा। आप अगर आपके घर का इन्वर्टर में कार्बन लगेगा तो मैं आशा करती हूँ कि मेरा ये वीडियो देखकर आप भी अपने घर का इन्वर्टर ठीक कर सकेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बाय बाय।